प्र हिसरे देखंते हैं तो यह हमारा कून सा कोशचन आ नहीं है इस के लिए मैं इन्लें डैमो बनाया हूआ है तो चली है मैं आपको इसे बताता हूं उसकार हम देखेंगे कि क्यिए र से बनाएंगे तो चलिए मारा चाहता हूं और दीओ से यहां जरू की रसे यह रहोख्ञ खूब मार्स्य कई है डिर तो इसे की सरद wildly िसले के रॉल जाता हूँ तो इस अंतिक होगा को याद होगा समाने मनुष्री के जो तो अपमान होता है वह होता है 37 degree centigrade और यह centigrade Celsius में होता है और जो Fahrenheit होता है 98.6 तो हम चेट करते हैं कि 98.6 लगनने पर ठीक है क्या 37 degree centigrade आ रहा है मतलब यह हमारा प्रोग्राम हमारा जो है सही बना हुआ है दीखे और इसी में क्लिक करने पर यह हमारे एक अब यहां हम डालते हैं एक और वैल्यू होती है जिसमें वैल्यू और वेल्वेल्यू और Celcius की वैल्यू वो दुनों深य बराबर होती है वो होती है मैनस 40 degrees centigrade gagn सबसे पहले आपको इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए कि चैन्ठास की कान्वेत्य के यह से तो इसमें क्या दिया हुआ है फेरनायट से ऐी ओसने के दोधिर शॉंडेकर संस्टॉ शॉंज करने के लिए प्लेग जैशीट ठीट है तो हमारे पासे फारमूला होता है फाराहेट से चैmi अग में काल है हमें क्या करना है तो मतलब हमेंग दिकाल रहेगा City काना पड़ेगा है प्रेइब हो जाएगा यहां पे कोई स्थ फारेंगत में चेंज करने का सी एक्वराइल टू थी कॉइल टू यह जो फार्मुला है यह क्या चिछ करने का यह वाल जो फॉर्मुला है वह संटेग्रेट को फारेंहाट के चेंज करने का ठीक है यह जो स्षे Приखarius यह फारॉनला करने का है इसका फर्मुला क्या है एक नया एक्सल का फाइल खोल लेते हैं और इस्टेप बाइस्टेप बनाते हैं कि हम इसे कैसे बनाएंगे यहां पर मैं एक्सल ओपन किया ठीक है यहां यहां पर हम क्या करेंगे करेंगे यहां पर हम राइट कि करें और इंसर्ट में जाकर करेंगे यूजर फॉर्म खराय यह यहां पर हम इसे टूलबॉक्स आ गया थिक है यहां पर हमये क्या चीट है सबसे पहले चुछी है यह पहला टैक्स बाख्सCELCYS की सोरी Fahrenheit की ठीक है क्योंकि हमें Fahrenheit 2 को Celsius में चेंज करना तो यहां पर कॉंसे लिए आएगी Fahrenheit की ठीक है फिर एक टेक्स बोक्स ले लेते हैं ठीक है इस टेक्स बोक्स में क्या होगा Celsius में Convert होके Value आएगी और एक Command बटन ले लेते हैं जिस पर क्लिक करने पर यह Conversion हो ठीक है और एक बटन ले लेते हैं ठीक है जिस पर क्लिक करने पर क्या हो जाए यह टेक्स बोक्स बोक्स टू में जो वेल्यू है वह क्लियर हो जाए तो यहां पर मैंने टेक्स ब्लती से डाल दिया है इसे हम डिलिट करता हूं यहां पर हमें क्या डालना है कमांड बटन डालना है ठीक है तो यहां पर मैंने कमांड बटन डाल दिया एक ठीक है ठीक है और एक लेबल ले लेता हूं ठीक है इस लेबल को यहां रख देता हूं यहां पर जिससे हमें पता चले है कि यहां पर हम फारेन हेट की वेलू डालने मले हैं और एक लेबल यहां लगा देता हूं ठीक है यह तो इसे मैं थोड़ा से नीचे कर लेता हूं इसे थोड़ा उपर कर लेता हूं ठीक है इन तीनों के एक साथ से लेक कर लेते हैं रैट लिक करता हूं make same size both ठीक है और right click करता हूँ ठीक है इस पे और align क्या कर लेते हैं left ठीक है यह दीक है यह तीन हो same size जो बराबर हो गया है command button हो थोड़ा से नीचे कर लेता हूँ ठीक है अब यह जो label 1 है और यह जो label 2 है ठीक है इन लोग को भी ठीक है मैं right click कर कर लेता हूँ left ठीक है यह भी बुर्बर हो गया उसके बाद हमें क्लिकना है तो यहां पर हम आ जाते हैं caption property में ठीक है label 1 के caption property में ठीक है यहां पर हमें क्लिकना ilute The contradhyte as well as and स्वाला यह वाले label में हमें क्लिकना है यहां पर हमारा Celsius है कि अब इन दोनों को select कर लेते हैं Fahrenheit को और Celsius को इन दोनों को select करने के लिए हमें क्या करना पड़ा है control दबा के select करना है ठीक है तो यहां पर हम क्या कर लेते हैं इसका font property चेंज कर लेते हैं फॉर्ण पॉपर्टी कर लेते हैं बोल्ड यहां पर टाइम्स कर लेते हैं और यहां पर कर लेते हैं फोटीन ठीक है यह हमारा हो गया उसके बाद ठीक है इसके बाद इन दोनों को select करके ठीक है यहां तक ठीक है यह उसके बाद हम इसके font property में आते हैं फॉन्ट कर लेते हैं यहां कर लेते हैं यहां कर लेते हैं 16 और कर देते हैं ठीक है अब यहां पर मैं आता हूं फॉर कलर में आता हूं इसके तीनों select है फॉर कलर में आते हैं पैलेट में आते हैं यहां कर लेते हैं ठीक है यहां तक लियर है अब उसके आदे इस कमांड बटन इस कमांड बटन में आते हैं यहां पर हम को क्या कर लिखना ह है और इसके font property में जाते हैं ठीक है यहां पर हम दूसरा कोई phone select कर लेते हैं अधिक इसका size फोल्ड बढ़ा देते हैं यह थोड़े छोटा लग रहा है यह अधिक है और इसका four color थोड़ा सा अलग कर लेते हैं यहां पर फोर कलर मैं कोई दूसरा ले लेता हूं ठीक है ब्लू ले लेता हूं ठीक है और यहां पर यह वाला जो कमांड बटन है इसका मैं font के size हम यहापन कर लेते हैं bold और यहां पर कर लेते हैं 12 ठीक है और इसके caption property में आके हम लिक लेते हैं sz for clear ठीक है जिससा हम देख क कैल दया है कि यहाँ पर हमें click करके हमें कै करना है clear करने है ठीक है इसका मैं size थोड़ा वर बढ़ा देता हूं इसके phone property में आते हैं. phone property में आके इसे थोड़ा सो मैं 20 कर देता हूँ 20 यह हो गया है ठीक है ? यहां तक clear है इसे मैं save कर देता हूँ control is करके ठीक है इसे भी मैं desktop में save कर देता हूँ desktop में इसका नाम दे देता हूँ मैं हमें क्या करना है Fahrenheit Fahrenheit 2 Celsius यहां पर आपको क्या करना है से अच्छे से धिहां रखना है कि यहां पर आपको एक्सल मैक्रोनेबल्ड वर्क्पूक करके ही स्वरी सेव करना है ठीक है और यहां पर मैंने इसे सेव कर दिया ठीक अब लिए इसका हमें बैड़रों कलर है यूजर फॉन कंख मेंधिर में चेंज करेते हैं वहां लिएंट बंकिलर में जाकर हम इसे कर लेते हैं नहीं पर इसको करेदें belinda को है और बैक की स्टाइल में आके हम इसे क्या कर लेते हैं तो यहां से यह दिखें तो चलिए अब यह से रन करा कर एक बार देखते हैं तो यहां पर जैसे मैं फारन हाइट की डालता हूं 98.6 अब यह कुछ नहीं हो रहा है तो कनवर्ट बटन पर हमें अभी क्या करना है एक कोडिंग डालना है ठीक है और 98.6 थोड़ा सा छोटा दीख रहा है तो इसे भी हम चेंग कर लेते हैं इ यहां पर मैं इसके आता हूं font property में font property में आने के बाद हम इसे थोड़ा सा कर लेते हैं 22 कर लेते हैं माल लीजिए ठीक है अब कनवर्ट बटन पर आते हैं ठीक है कनवर्ट बटन पर क्या होना चाहिए यह वाली कौन सी text box है यहां पर लिखा हूए text box 1 ठीक है तो text box 1 की value को ह हमें case में डालना है f नाम के variable में ठीक है और फिर फॉर्मूला बगा देंगे हम यह वाला अपना यह formula है हमारा ठीक है उस ही वेरिवल में जो value आएगी उस value को हम कर अडाल देंगे text box 2 में देखिए इस वाले text box होना text box 2 है ठीक है तो convert बटन लिप आते हैं यहां पर आ गया code window में यूज होता है वो command button 1 होता है ठीक है तो यहां पर हम जो भी code लिखेंगे वो किस के लिए है convert वाले button के लिए है ठीक है तो यहां पर हमें क्या करना है text box 1 की value को किस में डालना है f में text box 1.tax ठीक है और formula लगा दीजिए c equal to f minus 32 into into 5 divided by 9 यह हमारा formula था ठीक है अब यह दिखेंगे यहां पर क्या हो गया text box 1 की value किस में आ गई f में ठीक है फिर इस formula से क्या हो गया c में हमारा final value आ गई celsius में करवाट होके जो value आने थी वह c में आ गई है अब जो c में value आई है उसे हमें कहा डालना है text box 2 में output में दिखाना है तो text box 2.text equal to हमें करते हैं c इतना इस line से code से आपका यह जो conversion हो complete हो जाएगा ठीक हम इसे रंपर आग रिखते हैं ctrl s कर दिए हमारा रंट की value डालते क्लिक किया ठीक है यहां पर मैं जो भी डालूंगा वह value किया आगा clear button की value रहेगी तो यहां पर हमें कुछ नहीं करना है text box 1.text equal to क्या करते हैं double code दूबा लगाना है और text box 2.text equal to double code फिर से दूबा लगाना है ठीक है तो इस तरह कैसे जो दोनों text box इवली हो clear हो जाएगी फिसर रंड कराते हैं ठीक है यहां पर मैंने डाला 98.6 ठीक है तो यहां पर मैंने convert पर क्लिक किया देखे 37 बना रहा है यहां पर c पर क्लिक करता हूं देखे clear हो गया ठीक है अब यहां डालत किया देखे यहां पर 212 डालता हूं मैं ठीक है अगर आप हमारे चैनल पर पहली बाद विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्स्राइब जरू करें क्यूंकि मेरे चैनल पर आपको इसी तरह सारे practicals की solutions आपको मिल जाएंगे और आगे भी मिलते रहे हैं उसलिए आप bell icon को जरू करें वीडियो में तक देखने के लिए आपको बहुत धन्यवाद